Welcome to Sanwariya craft. Please मेरे channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप तक सभी वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे।
radhe radhe, Sanwariya craft में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये देखिए हमने ये gopal ji की बहुत सुंदर, बहुत प्यारी सी ये DRESS बनाई है और इसका मैचिंग CAP बनाया और मैंने तीन कलर में यूज़ किए हैं, लेमन, ग्रीन एंड पिंक, और इसकी मैचिंग CAP बनाई है। जैसा हमने डिज़ाइन यहाँ बनाया है ये उसी तरीके से डिज़ाइन बनाया और थोड़ा सा चेंजेस है, तो आप बड़ी आसानी से जीरो और छः नंबर तक मैंने मेजरमेंट लिखकर बताया कि आप घेरे में कितने चेन स्टिच बना सकते हैं और CAP के लिए कितने बना सकते हैं, चोली के लिए कितने बना सकते हैं। जीरो से लेके छः नंबर तक आप बहुत आसानी से बनाना सीख जाएंगे फ्रेंड्स। और ये देखिए हमारे जो gopal ji की जो DRESS है उसको बहुत ही आसान है पहनाना और उतारना। ये देखिए गले में से हम ऐसे करके पट्टी हमने बनाई होती है, तो ये देखिए ऐसे उतार देंगे और पीछे से हम गोपाल ये जो हमने घेरे के लिए डोरी डाल रखी है इसको हम ऐसे खोल देंगे। और उस और पहनाने का तरीका भी बहुत ही आसान है। ऐसे करके हम gopal ji को पहनाएंगे। पहले ये चोली वाली पट्टी ऐसे करके हम पहना देंगे, उसके बाद हम यहाँ से ये जो हमने डोरी बनाई है इसको भी पहना देंगे। इससे होगा ये कि हमारे जो gopal ji की DRESS है बहुत ही सुंदर लगेगी और इसकी फिटिंग भी बहुत ही अच्छी आती है। बड़ी जल्दी ये बन जा बन जाती है DRESS फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम नहीं लगा इसको बनाने में। तो ये देखिए बहुत अच्छा लगेगा जब हम gopal ji को CAP पहनाएंगे और सिंहासन पर जब हम इसे बैठाएंगे gopal ji को तो बहुत ही सुंदर लग रहा है। अगर आप लोगों को ये DRESS अच्छी लग रही है, सुंदर लग रही है, तो प्लीज़ आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर लिखिए radhe radhe. ये देखिए, और मेजरमेंट के साथ मैंने वीडियो बनाई है, तो प्लीज़ आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। इंस्टाग्राम पर मेरा पेज है, तो प्लीज़ आप लोग वहाँ भी फॉलो कीजिए। तो आइए अपना वर्क स्टार्ट करते हैं। ये देखिए ये हमारी वूल है थ्री कलर की, लेमन, ग्रीन एंड पिंक। ये हमारा crochet है 1.75 mm का, यानी कि आप 12 नंबर का crochet भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ हम घेरे से स्टार्टिंग करें तो घेरे से स्टार्टिंग करने के लिए यहाँ हम ये नॉट लगाएंगे और नॉट लगाने के बाद यहीं से हम चेन स्टिच बनाएंगे। तो ये देखिए एक, दो, तीन, ये थोड़ी लूज ही बनाइए क्योंकि इसमें ही हमें वर्क करना है। तो ती ऐसे ही जैसे ये तीन बनाई ऐसे मैं ट्वेंटी चेन स्टिच कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये हमने बीस चेन स्टिच बना ली है और आप ऑल साइज़ में इसको बना सकते हैं। देखिए बीस चेन स्टिच बनाने के बाद यहाँ पर हम ऐसे हाथ रखेंगे और यहाँ से वन टू थ्री, तो ये हमने तीन चेन स्टिच यहाँ पर बना ली है। जो बीसवीं चेन स्टिच है उसमें हम crochet हुक डालेंगे और यहाँ पर हम ऐसे दूसरा डबल crochet. तो पहली चेन में हमारे ये दो डबल crochet हो गए। नेक्स्ट चेन के अंदर भी हम ऐसे ही डबल crochet बनाएंगे और एवरी चेन स्टिच के अंदर, सभी चेन के अंदर हम दो दो बार डबल crochet बनाकर अपना जो ये वर्क है हमारा इसको मैं कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए फर्स्ट रो में हमारे यहाँ पर एवरी चेन में हमने यहाँ पर two two time double crochet बना लिया दो दो बार। और आपको जो चेन स्टिच है यहाँ से मैंने स्टार्टिंग की है तो मैं बताती हूँ जीरो से लेकर एक नंबर, ये छः नंबर तक, ये देखिए। तो आपको कितनी कितनी चेन स्टिच लेनी है, जीरो से एक में आप बारह ले सकते हैं, एक से दो में आप अट्ठारह, और तीन में बीस, चार में बाईस, पाँच में चौबीस और छः में अट्ठाईस। और कमर को आप नाप कर भी देख सकते हैं। तो ये आपको आइडिया मिल गया कि आप चेन स्टिच स्टार्टिंग करनी है, कैसे करनी है। और अब हम इसका सेकंड रो यहीं से स्टार्ट करेंगे। ये देखिए, ये देखिए हम अपने वर्क को अब यहाँ से तीन चेन स्टिच बनाकर इसको टर्न करेंगे ऐसे। और टर्न करने के बाद ये जो हमारा पहला चेन स्टिच है इसी के अंदर हम यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरीके से ये दो हो गए। नेक्स्ट में हम वन टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट में हम फिर से ये देखिए टू टाइम ही हम डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे। फिर नेक्स्ट में हम वन टाइम, यानी कि हर एक दूसरी चेन में हम दो बार double crochet, every second chain में टू टाइम डबल क्रोशिया बनाते हुए हम अपना ये जो वर्क है इसको कंप्लीट करेंगे। ये देखिए हम अपने वर्क के लास्ट में आ गए हैं और अब हमें तीसरा राउंड में स्टार्टिंग करनी है। तो उसके लिए ये देखिए ये जो यहाँ पर हमने अपना वर्क कंप्लीट किया, यहीं से अब हम यहाँ पर इसे कनेक्ट करेंगे जहाँ हमने तीन चेन का एक डबल क्रोशिया बनाते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको कनेक्ट किया। अब ये देखिए हम अपने वर्क को यहाँ पर एक दो तीन चेन बनाकर इसको टर्न करेंगे और ये देखिए ये हमारी राइट साइड राइट साइड है। तो अब हमें इसको आगे बनाना है। तो आगे बनाने के लिए ये देखिए ये जो हमने यहाँ पर ये दो डबल क्रोशिया बनाए हैं, इसके अंदर हम ऐसे नेक्स्ट चेन में यानी कि हम ये एक डबल क्रोशिया बन गया हमारा। तो ये एक डबल क्रोशिया ये है, एक डबल क्रोशिया ये है। जो नेक्स्ट वाला हमारा डबल क्रोशिया है ये देखिए यहाँ पर ये दो डबल क्रोशिया हो गए। जो नेक्स्ट हम डबल क्रोशिया बनाएंगे उसको हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। फ्रंट पोस्ट कई लोगों को कंफ्यूजन होती है कि फ्रंट पोस्ट किसे कहते हैं। फ्रंट पोस्ट ये जो डबल क्रोशिया है हम वैसे तो यहाँ से बनाते हैं, लेकिन अगर हम यहाँ से नीचे से ऐसे करके बनाएंगे तो इसको हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया कहते हैं। तो इसको ये देखिए हम ऐसे नीचे से उठाएंगे ऐसे करके और यहाँ पर हम एक डबल क्रोशिया बना देंगे ऐसे। और फिर हम नेक्स्ट चेन स्टिच में यानी कि ये देखिए यहाँ पर हम बनाएंगे तो ये एक डबल क्रोशिया, ये नेक्स्ट चेन में फिर से ये टू डबल क्रोशिया। तो नीचे से देखिए हम ये नीचे से भी हमें ध्यान देना होगा, ये फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया, उसके बाद एक दो छोड़ देंगे और तीसरे डबल क्रोशिया को हम यहाँ पर एक फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। और इसी तरीके से मैं पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट करूँगी।
ये देखिए अब हम अपने वर्क के लास्ट में आ गए। तो लास्ट में ये हमने यहाँ पर दो डबल क्रोशिया हो गए और नीचे से भी ये देखेंगे हम यहाँ पर, ये देखिए फ्रंट पोस्ट हमने ये डबल क्रोशिया बनाया था, उसके बाद दो डबल क्रोशिया और ये वाला जो हमारा है इसको हम फ्रंट पोस्ट ही डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये थर्ड हमारा घेरे का जो थर्ड राउंड है उसको हमने यहाँ पर कंप्लीट किया है एक फ्रंट पोस्ट बनाकर। सॉरी, यहाँ पर ये फ्रंट पोस्ट बन गया। तो अब हम इसको कनेक्ट करेंगे क्योंकि दो डबल क्रोशिया हमने बनाने के बाद फ्रंट पोस्ट बनाया था। तो तीसरे रो की तीसरी चेन स्टिच में हम ये यहाँ पर क्रोशिया डालेंगे और यहाँ पर इसे निकाल लेंगे ऐसे करके। तो ये देखिए हमारा घेरा तीन राउंड कंप्लीट हो गए और अब हमें यहाँ पर फोर्थ राउंड स्टार्ट करें। तो उसके लिए हमने तीन चेन बनाया। फ्रेंड्स ये नोटिस कीजिए हमने यहाँ पर जब बनाए हैं तो बिल्कुल भी बढ़ाए नहीं है और अब हमें बढ़ाना है। तो हमें बढ़ाने का तरीका यही है, ये फ्रंट पोस्ट के बीच में ये देखिए दो डबल क्रोशिया है तो दो को हमने तीन बनाया तो पहले के ऊपर हमारा ये पहला तीन चेन का हो गया। नेक्स्ट जो चेन स्टिच है उसको हम यहाँ पर टू टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए ऐसे, और ये जो फ्रंट पोस्ट है इसको हम ऐसे ही फ्रंट पोस्ट ही बनाएंगे। ये देखिए ऐसे, ये एक डबल क्रोशिया, सॉरी ये यहाँ पर ये देखिए ये हम एक डबल क्रोशिया ऐसे बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पर ये एक डबल क्रोशिया हुआ और ये जो दूसरे नंबर का डबल क्रोशिया हमारा ये हम टू टाइम बनाएंगे। तो दो के ऊपर हमारे ये तीन डबल क्रोशिया हो गए और फिर से हम फ्रंट पोस्ट को फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया ही कंप्लीट करेंगे। तो ये कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमने फोर्थ राउंड के लास्ट में आ गए और यहाँ पर भी हमने ये फ्रंट पोस्ट बना लिया। अब यहाँ से हमने स्टार्टिंग करते हैं, यहीं से हम क्रोशिया डालेंगे और इसको हमने यहाँ कनेक्ट कर लिया। इसके बाद one two three chain stitch बनाएंगे और नेक्स्ट चेन स्टिच में हम वन टाइम डबल क्रोशिया और नेक्स्ट में हम वन टाइम डबल क्रोशिया। तो ये देखिए हम यहाँ पर इस रो में मैं बिल्कुल भी नहीं बढ़ा रही हूँ क्योंकि वैसे तो ये होता है कि हम हर एक में बढ़ाते हैं, लेकिन यहाँ मैं बिल्कुल नहीं बढ़ा रही हूँ। पहले मैंने देखिए इस इसमें बढ़ाया था, इसमें हमने नहीं बढ़ाया, इसमें हमने फिर बढ़ाया था, अब इसमें हम नहीं बढ़ाएंगे। और इसी तरीके से ये मैं पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया के ऊपर तीन ही डबल क्रोशिया है और यहाँ पर मैंने फिर से ये एक फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बना दिया। तो इस तरीके से मैं कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमने घेरे का फोर्थ राउंड कंप्लीट कर लिया और अब हम यहाँ से इसको कट कर देंगे ज्वाइंट करने के बाद। ये देखिए और ये देखिए बिल्कुल भी हमारे घेरे में कोई भी झोल नहीं है, कुछ भी। और अब हम यहाँ पर ग्रीन कलर जो है उसको कनेक्ट करेंगे। तो कनेक्ट करने के लिए यहाँ से ही हम ये देखिए फ्रंट पोस्ट के बाद ही यहाँ से कट किया है, यहीं से हम crochet डालेंगे और ग्रीन कलर ऐसे हम यहाँ पर कनेक्ट कर लेंगे। और कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर वन टू थ्री चेन का एक डबल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन में भी हम ऐसे ही डबल क्रोशिया बनाएंगे। नेक्स्ट में भी हम ये देखिए यहाँ पर नेक्स्ट में भी ये हमने तीन के ऊपर अब हमारे चार बनेंगे। तो दो डबल क्रोशिया के बाद जो तीसरा डबल क्रोशिया है उसको हम टू टाइम बनाएंगे। अब हमें बढ़ाना है और फिर से हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया को ऐसे ही फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए जब मैं घेरे को कंप्लीट कर लूँगी तो ये ये देखिए हम अपने वर्क के लास्ट में आ गए और यहाँ पर हमने ये जो तीन चेन का एक डबल क्रोशिया बनाया था उसकी तीसरी चेन में crochet डालेंगे और यहाँ पर इसे कनेक्ट कर देंगे। और अब हम यहाँ पर वन टू थ्री चेन का ये एक डबल क्रोशिया हो गया। देखिए फ्रेंड्स ऐसे। और अब हम इस रो में बिल्कुल भी नहीं बढ़ाने हैं हमने। तो ये देखिए हमें वर्क जो करना है कैसे करना है, ये हमारे देखिए यहाँ से देखिए ये हमारे चार डबल क्रोशिया हैं, तो चार के ऊपर हमें चार ही बनाने हैं क्योंकि हम एक रो छोड़कर एक में बढ़ाते हैं। तो ठीक है, इसी तरीके से ये देखिए यहाँ पर हम crochet डालेंगे और ऐसे ही हम यहाँ पर ऐसे डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे करके। और इसमें हमें अभी फ्रंट पोस्ट बिल्कुल नहीं बनाना, ये जो हम फ्रंट पोस्ट बनाते थे इसको हमें नहीं बनाना है, इसको हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे बिना किसी फ्रंट पोस्ट को बनाए। सिंपल एवरी चेन के अंदर एक एक बार हम यहाँ पर ये देखिए वन वन टाइम हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाते हुए अपना वर्क कंप्लीट करेंगे। ये देखिए हम अपने वर्क के लास्ट में आ गए और जो तीन चेन का हम एक डबल क्रोशिया बनाते हैं उसकी तीसरी चेन में हम crochet डालेंगे और यहाँ पर इसे कनेक्ट कर देंगे ऐसे। और यहीं से अब हम वर्क स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हम ये जो स्टार्टिंग की है देखिए यहाँ पर हम एक ऐसे करके फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया ना बना के हाफ डबल क्रोशिया जैसे बनाते हैं उसी तरीके से बनाया है हमने। और एक दो तीन चेन, तीन चेन बनाई। और ये देखिए यहाँ से जिसमें हमने ये front post half double crochet बनाया था, दो डबल क्रोशिया नीचे से हम छोड़ देंगे और तीसरे डबल क्रोशिया में ऐसे करके हम लूप निकालेंगे और यहाँ पर हम तीनों को एक कर देंगे जैसे हम हाफ डबल क्रोशिया बनाते हैं वैसे ही। फिर यहाँ से one two three chain stitch बनाएंगे और थ्री चेन चेन स्टिच बनाने के बाद फिर देखिए यहाँ पर तो हमने ये बनाया हाफ डबल क्रोशिया का फ्रंट पोस्ट, उसके बाद एक दो डबल क्रोशिया छोड़ देंगे, तीसरे डबल क्रोशिया के हम नीचे से ऐसे करके हम लूप लेंगे और ये देखिए यहाँ पर हम ऐसे तीनों को एक कर देंगे ऐसे करके, ये हमने एक कर दिया। और फिर से हम तीन चेन बनाएंगे और इसी तरीके से मैं पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर अपना डिज़ाइन ऐसे कंप्लीट किया और ये देखिए यहाँ पर हमारे पास ये हमने फ्रंट पोस्ट से स्टार्ट किया था और यहाँ पर हमारे चार ही डबल क्रोशिया हैं, सॉरी यहाँ पर हमारे तीन ही हैं, एक दो तीन। तो अब हम ये जो यहाँ से हमने स्टार्टिंग की थी इसमें सेम इसी के अंदर यहाँ पर ये जो हमने यहाँ पर इसे कनेक्ट कर देंगे इस तरीके से। और चाहे तो टाइट ना हो तो इसलिए आप तीन के बजाय चार चेन स्टिच बनाकर इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका यहाँ पर कम या ज़्यादा है तो आप एडजस्ट कर सकते हैं। और यहीं से हम इसको कट कर देंगे। ये देखिए हमने यहाँ इसको कट किया। अब यहीं से हम अपना वर्क स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए ये हमारे पास इस टाइप से ये तीन तीन चेन के ये लूप है, इन्हीं के अंदर हम ऐसे crochet हुक डालेंगे। ये देखिए ये आप यहाँ से भी स्टार्टिंग कर सकते हैं, ऐसे यहाँ से और यहाँ से ये कनेक्ट हो गया। और कनेक्ट होने के बाद यहाँ से ये जो तीन तीन चेन के हमने लूप बनाए हुए हैं इनके अंदर crochet हुक डालेंगे। ये जो पीछे से वूल है हमारा इसके अंदर ही ऐसे कर लेंगे। तो यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया, एक सिंगल क्रोशिया, ये दूसरा सिंगल क्रोशिया, ये तीसरा सिंगल क्रोशिया और यहाँ पर ये चौथा। ये देखिए जो हमारा डबल क्रोशिया, ये हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया, इसी के अंदर यहाँ पर हम ये हमारा फोर्थ सिंगल क्रोशिया, सॉरी ये यहाँ पर थोड़ा फंस गया है, ऐसे करके ये यहाँ पर सिंगल क्रोशिया। और सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद हम यहाँ पर देखिए चेन बनाएंगे, वन टू थ्री, तीन चेन बनाने के बाद हम यहाँ पर ये देखिए ये जो हमारा ये डबल क्रोशिया, ये सॉरी हाफ डबल क्रोशिया, इसके यहाँ पर हम ऐसे क्रोशिया डालेंगे और यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे करके। तो ये हमने यहाँ सिंगल क्रोशिया बना दिया। सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ पर one two two chain stitch बनाएंगे और अपने वर्क को ऐसे हम टर्न कर लेंगे, ये देखिए ऐसे। और टर्न करने के बाद यहाँ पर हम ये एक डबल क्रोशिया हमने बनाया इसके अंदर और यहीं पर हम one two three four chain stitch बनाएंगे। फोर चेन स्टिच के बाद यहाँ पर ऐसे करके हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया, तो जैसे पर्ल स्टिच बनाते हैं इस टाइप से। और जैसे हमने एक डबल क्रोशिया बनाया वैसे दूसरा, और दूसरे के बाद ये one two three four chain stitch के बाद ये देखिए ये जो डबल क्रोशिया इसके यहाँ पर हम डालेंगे और यहाँ सिंगल क्रोशिया। तो ये देखिए हमारा वर्क इस टाइप का है। ये तीसरा हमने डबल क्रोशिया बनाया, one two three four chain stitch, और फिर इसी के अंदर ऐसे डालकर हम यहाँ पर ये देखिए फिर से हम यहाँ पे ये जैसे तीन बनाए ऐसे ही हम इस पे पांच कंप्लीट करेंगे, एक दो तीन चार चेन स्टिच, और इसी डबल क्रोशिया के यहाँ से हम ऐसे करके सिंगल क्रोशिया, फिर से हम एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे और यहाँ पर देखिए वन टू थ्री ऐसे हम यहाँ पर ये हमने बना लिया। तो ये देखिए हमारे जो डबल क्रोशिया हैं यहाँ पर एक, पहले तो दो चेन बनाई थी, उसके बाद एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच हमारी यहाँ पर ये कंप्लीट हुई। और उसके बाद हम फिर से ऊपर से लूप लेंगे और अपने वर्क को ऐसे टर्न कर लेंगे। और टर्न करने के बाद ये देखिए, ये जो हमने हाफ डबल क्रोशिया यहाँ बनाया था, इसमें थोड़ा सा स्पेस बनता है, ये front post half double crochet, इसी के अंदर हम ऐसे करके यहाँ से ऐसे ऐसे करके हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए हमने ये डबल क्रोशिया बनाया और यहाँ पर जैसे हम बना रहे हैं दो तीन चार चेन स्टिच और सेम इसी के अंदर हम यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया, जैसे हमने ये एक बनाया है डबल क्रोशिया, ऐसे ही हम यहाँ पर एक दो तीन चार, ये दूसरा डबल क्रोशिया हो गया हमारा और ये तीसरा डबल क्रोशिया, फिर एक दो तीन चार, फिर इसी के अंदर ऐसे ऐसे, फिर से ये तीन हमारे डबल क्रोशिया हो गए स्पेस के अंदर, इसी के अंदर बना रहे हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर हम फिर से एक चौथा, तो यहाँ पर भी हम one two three four chain stitch और फोर चेन स्टिच के बाद ऐसे ही हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया और अपने वर्क को अब हम ऐसे, ये देखिए यहाँ पर ये जो हमने यहाँ सिंगल क्रोशिया बनाया है, ये देखिए ऐसे करके इसी के अंदर हम यहाँ पर ऐसे अपने क्रोशिया को डालेंगे और यहाँ पर ऐसे सिंगल क्रोशिया बना देंगे ऐसे करके। तो ये देखिए हमारा जो फ्लावर है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर बन जाएगा ऐसे। और अब हम यहाँ पर ये देखिए जो हमारा लूप है इसके अंदर हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया एक, ये दो, दो, ये तीन, तीन के बाद यहाँ पर फिर से ये चौथा हम सिंगल क्रोशिया और चार सिंगल क्रोशिया के बाद ये देखिए वन टू थ्री, ये तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन के बाद हम यहाँ पर इसके अंदर फिर से एक यहाँ पर सिंगल क्रोशिया और सिंगल क्रोशिया के बाद ये देखिए यहाँ से हम फिर से एक दो चेन बनाएंगे और दो चेन बनाकर अपने वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद ये देखिए यहाँ पर इस जगह हम ऐसे यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पर one two three four chain stitch बनाएंगे और सेम इसी के अंदर ये जो डबल क्रोशिया हमने बनाया है ऐसे करके हम यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया और जैसे हमने ये एक डबल क्रोशिया यहाँ बनाया है ऐसे ही पांच डबल क्रोशिया कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए पांच हमने इसके अंदर कंप्लीट कर ली। अब ऐसे हम फ्रंट की तरफ ऐसे आ जाएंगे और अब ये देखिए यहाँ से लूप लेते हुए ये जो हमने डब, ये हाफ डबल क्रोशिया बनाया है ऐसे करके, ये देखिए बहुत क्लोज करके मैं आपको दिखा रही हूँ, यहाँ से इसके ऐसे ऐसे करके हम तीन डबल क्रोशिया, ये, ये सॉरी चार डबल क्रोशिया यहाँ पर इसके अंदर हम कंप्लीट करेंगे और ऊपर चार चेन का ये पर्ल स्टिच बनाएंगे, तीन चार। तो एक हमारा बन गया, ये दूसरा डबल क्रोशिया, इसमें भी हम ऐसे ही चार चेन बनाएंगे और यहाँ से इसमें ये जो हम पर्ल स्टिच बनाते हैं ऐसे करके, तो ये दो हो गए, तीन, एक, दो, तीन, चार, चार चेन स्टिच और उसके बाद यहाँ पर ये देखिए ऐसे करके फिर से हम यहाँ पर एक और बनाएंगे क्योंकि चार बनाने हैं हमें इसके अंदर, एक, दो, तीन, चार चेन स्टिच और ये यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे इसके अंदर जो हमने बनाए हैं, यहाँ ये हमने चार बनाए हैं और इसके अंदर हमने यहाँ पीछे की तरफ हमने पांच बनाए हैं। और फिर इसके बाद इसको यहाँ से ये देखिए ये जो हमने इसको ऐसे, ये जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया हुआ है सेम इसी के अंदर हम फिर से ऐसे क्रोशिया को डालेंगे और लूप निकालते हुए यहाँ पर सिंगल क्रोशिया और फिर इस लूप के अंदर तीन हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, ये देखिए, और फिर यहाँ एक सिंगल क्रोशिया, फिर तीन चेन का एक लूप बनाकर। तो जैसे फ्रेंड्स मैंने ये दो आपको flowers बनाने सिखाए हैं, ऐसे ही मैं इसको पूरा कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ घेरे का जो बॉर्डर है flowers बनाकर कंप्लीट कर लिया। तो ये देखिए हमारा जो डिज़ाइन है कितना सुंदर लग रहा है। चाहें तो आप इसे ऐसे कर सकते हैं इस तरीके से, चाहें तो आप इसे ऐसे फैला भी सकते हैं। ये दोनों ही तरीके से बहुत सुंदर लगेगा, बहुत ही प्यारा लग रहा है। अब हम इसके मैचिंग ये देखिए हम चोली बनाएंगे। तो चोली बनाने के लिए मैंने आपको अपने चैनल पर पहले भी बताया कि कैसे बनानी है, और मैं आपको जीरो से लेकर छः नंबर के लिए बताती हूँ कि आपको कितने इसमें डबल क्रोशिया लेकर कैसे बनानी है। तो ये देखिए यहाँ पर हमने ये तो घेरे के हमने लेने थे स्टार्टिंग, अब हम चोली के बता रहे हैं। तो चोली में आप जीरो से एक नंबर में बाईस ले सकते हैं, दो नंबर में अट्ठाईस, तीन नंबर में बत्तीस, चार में छत्तीस और पाँच में चालीस और छः में हम छियालीस चेन स्टिच बनाकर उसके ऊपर डबल क्रोशिया। जैसे जैसे हमारे साइजेस बढ़ जाते हैं उसी तरीके से हमारी जो ये पट्टी है इसकी चौड़ाई भी हमें बढ़ाती जानी है। और ऐसे gopal ji को ऐसे लगाकर देख लीजिए, जितनी साइड से हमें चौड़ी रखनी है आप उतनी रख सकते हैं। तो ये देखिए छोटे gopal ji के तीन नंबर के लिए मैंने यहाँ पर छत्तीस सॉरी ये बत्तीस यहाँ पर मैंने चेन स्टिच बनाई है और बत्तीस के ऊपर बत्तीस ही मैंने यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाए हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक रो सिंगल crochet की या हाफ डबल क्रोशिया, जो जो भी आपको अच्छा लगता है आप वही बना सकते हैं। मैंने इसमें हाफ डबल क्रोशिया बनाया है। तो ये हमारी चोली ऐसे करके तैयार हो जाएगी। ये देखिए मैंने नीडल में यहाँ पर यही वूल हमने छोड़ दी थी और यही मैंने डाल दी। इसको मैं स्टिच कर दूंगी ऐसे करके। मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि ऐसे इसको हम स्टिच कर लेंगे। और इसका सेंटर, ये देखिए इसका सेंटर और यहाँ इसको हम ऐसे रखकर ऐसे इसको स्टिच लगा देंगे। पहले भी मैंने आपको बताया। तो ये तो हो गई चोली हमारे gopal ji के लिए। और अब मैं CAP आपको बताती हूँ। ये देखिए तीन नंबर के लिए हमने यहाँ पर चालीस डबल क्रोशिया बनाकर ये जो ये जो CAP है ये बनाई है। और मैंने आपको कई बार CAP बनानी भी सिखाई है और डिटेल में, बहुत डिटेल में अगर आपको देखनी ऑल साइज़ के लिए तो उसके लिए भी वीडियो है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप वहाँ से देखकर अपने gopal ji के लिए जो भी साइज़ है उस उनकी CAP बना सकते हैं सिंपल। और उसके बाद जैसे भी आप DRESS बनाएं उनकी मैचिंग आप उनको डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने जब ये DRESS बनाई तो मैंने भी ये सोचा कि जैसे ये flowers हैं मैं यहाँ पर भी कुछ flowers बनाऊं। तो उसके लिए सिंपल हमने ये CAP बनाई है, चालीस डबल क्रोशिया बना के मैंने तीन रो बना लिए। ऊपर वाली रो हमने ग्रीन से बनाई है। तो ये देखिए हम यहाँ से इसको स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल यहाँ से इधर से ऐसे करके ऐसे, और यहाँ से ये जो ग्रीन कलर है इसको हम यहीं पर कनेक्ट कर लेंगे। तो जो भी आप कलर कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हैं आप वही लगाइए, उसी से फिर आप इसको बनाइए। तो यहाँ पर ये देखिए हमने यहाँ पर इसको कनेक्ट कर लिया और कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम चेन स्टिच बनाएंगे। तो वन टू, ये हमने थ्री चेन स्टिच बनाई और थ्री चेन स्टिच बनाने के बाद देखिए यहाँ से हम वन टू स्किप करके, यानी कि दो डबल क्रोशिया स्किप कर देंगे और जो तीसरा वाला डबल क्रोशिया इसके अंदर हम यहाँ पर ऐसे करके, जैसे हमने DRESS में बनाया था हाफ डबल क्रोशिया, तीन को हमने एक ही बार में निकाल देना, ऐसे ही मैं यहाँ पर बनाऊंगी। तो ये देखिए हमें इसी तरीके से यहाँ से दो स्किप करने हैं डबल क्रोशिया और नेक्स्ट वाले में हमने ऐसे करके, जैसे हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाते हैं लेकिन हमें यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया ही बनाना है। और इसी तरीके से हम यहाँ कंप्लीट करेंगे इसे। ये देखिए नीचे से आपको हमेशा काउंट करना है। ये तीसरे में हमें ऐसे करके यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाना है, ऐसे करके। तो ये देखिए हमारे पास यहाँ पर तीन लूप हो गए हैं। तो इसके बाद मैं इसको यहाँ से कट कर दूंगी। कट करने के लिए फ्रेंड्स ये जब हम यहाँ कट कर रहे हैं तो इसे हम इधर की साइड ही, ये देखिए यहाँ पर पीछे की तरफ ही एक बार और हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और सिंगल क्रोशिया बनाकर यहाँ पर इसे कट करके पीछे की तरफ हम सेट कर देंगे। तो ये देखिए अब जो मैंने यहाँ पर वर्क किया है हमारे पास ये तीन है। आप चाहें तो तीनों पिंक कलर के flowers बना सकते हैं इसमें। और आप चाहें तो इसमें दोनों साइड में पिंक बनाकर बीच में ग्रीन भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर flowers बनाकर देखती हूँ कि किस कॉम्बिनेशन में हम बीच में एक पिंक बनाएं या दोनों साइडों में पिंक बनाएं, बनाने हमें flowers ही हैं। तो ये मैं कंप्लीट करके और इसको डेकोरेट करके आपको दिखाती हूँ और DRESS को भी स्टिच करके मैं। ये देखिए हमारे पास यहाँ पर बहुत ही कम स्पेस है, तो हम सेम बनाएंगे तो इसी तरीके से flowers, लेकिन इसमें थोड़ा सा यहाँ पर हमें चेंज करना होगा। तो उसके लिए देखिए अगर हमें पिंक कलर का फ्लावर बनाना है तो हमें यहाँ पे हमें फ्लावर बनाना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर crochet डालेंगे और यहाँ पर हम ऐसे करके कनेक्ट कर देंगे। और कनेक्ट करने के बाद हम यहीं पर ये देखिए इसे पक्का करना ताकि ये वूल जो है हमारी निकले नहीं, तो ये निकलेगी नहीं, इसको देख लेंगे। यहाँ पर हम दो चेन स्टिच बनाएंगे और दो चेन स्टिच बनाने के बाद ऐसे अपने वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद हम सेम जैसे flowers बनाते हैं ऐसे ही बनाएंगे, लेकिन यहाँ हमें थोड़ा छोटा करके बनाना है। जैसे हम लेते हैं डबल crochet, इसलिए मैंने दो ही चेन बनाई है, इसको थोड़ा छोटा करके ही हमें बनाना है। तो ये देखिए एक दो तीन, यहाँ तीन चेन स्टिच ही हम बना रहे हैं और ऐसे करके, और जैसे हमने DRESS में बनाए हैं flowers ऐसे ही हम इसमें बनाएंगे, लेकिन थोड़ा सा हमें हाथ को थोड़ा टाइट रखना पड़ेगा और थोड़ा छोटा करके इसको बनाना होगा। अगर आप बहुत छोटे gopal ji के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर आप डबल crochet की बजाय हाफ डबल crochet भी बना सकते हैं। तो ये देखिए ऐसे ही मैं कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये देखिए इस लूप में हमने ये पांच डबल crochet यहाँ पर बनाए हैं ना, ये देखिए एक, ये यहाँ से आप देखिए ऐसे करके मैं आपको बहुत डिटेल में बता रही हूँ। एक दो तीन चार पाँच, हमें ये पांच ही रखने हैं। और उसके बाद हम इसको ऐसे, ये देखिए ऐसे करके यहाँ पर हम एक सिंगल crochet बना लेंगे ऐसे करके। तो ये देखिए हमारा छोटे साइज का एक फ्लावर यहाँ पर ऐसे तैयार हो गया है। आप चाहें तो यहाँ पर इसे कट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं। यहाँ पर तीन चेन बनाइए और तीन चेन बनाकर हम य, या तो इसको यहीं पर कट करके हमें छोड़ना होगा और दोबारा से जैसे हमने यहाँ पर ये फ्लावर बनाया सेम यहाँ पर कनेक्ट करके यहाँ एक फ्लावर बनाना है, यहाँ पर हम कनेक्ट करेंगे और जैसे मैंने ये फ्लावर बनाया ऐसे ही बीच में मैं ग्रीन कलर का फ्लावर आपको बनाकर, या ये भी है कि हम इसको लेमन कलर में भी बना सकते हैं। तो मेरा मन कर रहा है कि मैं यहाँ पर लेमन कलर से ही फ्लावर बनाकर आपको दिखाऊं। तो मैं इसको कंप्लीट, जैसे मैंने ये एक बनाया है सेम इसी तरीके से तीनों फ्लावर कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए हमने CAP में ये फ्लावर बना लिए, बीच में येलो, लेमन और ये पिंक, कितने अच्छे लग रहे हैं। अब हम यहाँ के लिए एक पग और बनाएंगे जिससे इसकी खूबसूरती और बढ़ जाएगी। तो उसके लिए ये देखिए हम यहाँ पर मैंने मैजिक रिंग बनाया और मैजिक रिंग बनाने के बाद ये देखिए ऐसे मैजिक रिंग बनाया और उसमें आठ मैंने हाफ डबल क्रोशिया यहाँ पर कंप्लीट किए हैं। और यहीं से हम एक दो चेन स्टिच बनाएंगे और यहाँ पर ये जो पहला हमने स्टार्टिंग की थी इसी में से हम ऐसे करके एक स्लिप स्टिच बना देंगे ऐसे। तो ये देखिए हमारा वर्क इस टाइप का हो गया कुछ। ये देखिए क्लोज करके, और यहीं से हम one two three four five six chain बनाएंगे और यहाँ से वन टू थ्री जो तीसरे नंबर की चेन स्टिच है उसमें हम क्रोशिया डालेंगे और यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया। और फिर से हम ये देखिए फिर से हमने बल लिया, जो नेक्स्ट चेन स्टिच है उसके अंदर हम यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पर वन टू थ्री फोर चार हमने जैसे हम DRESS में बना रहे थे सेम उसी तरीके से हम यहाँ बनाएंगे। तो ये देखिए ये दूसरा बन गया और उसके बाद तीसरे में फिर से हम यहाँ पर ऐसे ही डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पर one two three four, four chain stitch बनाकर ऐसे इसी के अंदर हम यहाँ डालकर, तो ये देखिए मैं इसी तरीके से बना रही हूँ, बिल्कुल डिटेल में आपको बता रही हूँ कि आप ये पग कैसे बना सकते हैं। वन टू थ्री, ये देखिए तो ये वन टू थ्री फोर हमारे कंप्लीट हो गए। अब हम इसे फिफ्थ में बनाएंगे, डबल क्रोशिया वैसे ही बनाएंगे और यहाँ पे one two three four chain stitch बनाएंगे और ऐसे ही इसको हम ऐसे कम बनाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे अब ये फिफ्थ वाला है, तो फिफ्थ में मैं सोच रही हूँ इसको मैं थ्री टाइम बनाकर देखती हूँ। अगर ये यहाँ पर थ्री टाइम के बाद सेटिंग हो जाती है तो ठीक है, ये देखिए ऐसे, या फिर हम इसको सेम इसी तरीके से भी बना सकते हैं। तो मैं इसे कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देख ली मैंने यहाँ पर पांचवें में मैंने थ्री टाइम इस टाइप से बनाया और यहाँ फिर से छठे में हम एक बार ही बना रहे हैं। और इसी तरीके से मैं यहाँ पर ये देखिए अब हम एक एक चेन स्टिच में एक एक ही यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसको मैं कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा ये तैयार हो गया। इसको हम ये देखिए और क्लोज करके मैं आपको दिखाती हूँ ऐसे करके। यहाँ पे one two three four, fifth में हमने थ्री टाइम बनाया और उसके बाद फिर से हमने एक एक बार चार बार एक एक बार बनाया। तो ये बड़ा अच्छा सा, और ये जो वूल हमने यहाँ से कट किया है इसको हम पीछे की तरफ ऐसे करके छुपा देंगे, हैं। और यहाँ पर इसे ऐसे हम सेट करेंगे और इसको डेकोरेट करके स्टिचिंग करके मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको कंप्लीट कर दिया। यहाँ हमने स्टिचिंग लगा दी, ये डोरी लगा दी है। और आप ऑल साइज़ में अगर यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट करके किसी भी घेरे को बनाएं और यहाँ से स्टार्ट करके आप किसी भी साइज़ के गोपाल जी के लिए ये DRESS बना सकते हैं। और हमने ये देखिए इसके साथ मैचिंग ये मुकुट बनाया, तो फ्लावर की जो सेटिंग है ये भी बहुत सुंदर लग रही है। और पग बनाने के बाद मैंने इसमें थोड़े से ये स्टोन यहाँ पर पेस्ट कर दिए, तो ये भी बहुत सुंदर लग रहे हैं। लटकन लगाने के बाद हमारी कैप और, और हमारी जो DRESS है बहुत ही सुंदर लग रही है। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरा काम करने का तरीका, बनाने का तरीका, गोपाल जी को रिझाने का तरीका अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट्स में ज़रूर लिखिए radhe radhe. इंस्टाग्राम पर मेरा पेज है तो प्लीज़ आप लोग फॉलो कीजिए। radhe radhe.